बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Alisha designing. आज हम आपको kameez ki said पे एक बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाना सिखाएंगे, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर देखें। यहाँ पे आप देखिए नॉर्मल मैंने अपनी शर्ट को सारा स्टिच कर लिया है। यहाँ स्लीव्स अभी मैंने नहीं लगाए क्योंकि डिज़ाइन जो है वो हमने शोल्डर से शुरू करके नीचे दामन तक लाना है। और नीचे आप देखें यहाँ दामन से भी हमने फोल्ड कर लिया है और साइड से जो चाक है सिंपल पाइपिंग नहीं लगाई हमने, सिंपल उनको फोल्ड कर लिया क्योंकि हम डिज़ाइन बनाएंगे, सिर्फ हम फ्रंट वाली साइड पे बनाएंगे, बैक पे नहीं। अगर आप बनाना चाहते हैं बैक साइड पे तो वो आपकी अपनी चॉइस है। दोनों साइड से हमने सिंपल इनको इस तरह से फोल्ड कर लिया है। डिज़ाइन जो है यहाँ से शुरू करके नीचे दामन तक हमने बनाना है। यहाँ पे देखिए हमने ये बॉर्डर लिया है, हमारी शर्ट की साइड पे था। आप इसकी जगह पे प्रिंटेड कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। यहाँ पे आप देखिए हमारे पास ये बॉर्डर है, आप इसकी जगह पे प्रिंटेड कपड़ा या शलवार का कपड़ा भी यूज़ करें तो वो भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। अब इसकी जो लंबाई है यहाँ से हमने नाप करनी है ऊपर तक। आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है, दो इंच आपने एक्स्ट्रा लेना है, दो इंच तक आप पट्टी एक्स्ट्रा लें और इस हिसाब से काट लें दोनों साइड्स की। इसकी जो चौड़ाई है वो हमने ढाई इंच ली है। आप इसकी चौड़ाई जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मगर मेरे ख्याल में ढाई इंच में भी ये डिज़ाइन जो है बहुत ही खूबसूरत आएगा। अब यहाँ पे हम पट्टी पे इस तरह से डेढ़ डेढ़ इंच तक निशान लगाते जाएंगे। अब आप देखिए यहाँ पे इस तरह से हमने डेढ़ डेढ़ इंच तक निशान लगा लिए हैं। अब यहाँ लंबाई पे जो कट लगाएंगे वो भी हमने डेढ़ इंच तक लगाना है इस तरह से, क्योंकि पट्टी हमारी जो है वो ढाई इंच है। एक इंच छोड़ के हमने डेढ़ इंच तक इस तरह से कट लगा लेना है। अब यहाँ पे हम इनको इस तरह से फोल्ड करेंगे और इतने ही मार्जिन पे सारी पट्टी पे इस तरह से कट लगा लेंगे। कट की जो चौड़ाई है वो भी डेढ़ इंच है और जो लंबाई है वो भी डेढ़ इंच है। ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। यहाँ पे आप देखिए हमने सारी पट्टी पे इस तरह से कट लगा लिए हैं। अब इन कट को आप देखें इस तरह से फोल्ड करना है पहले, और दोबारा हमने इस तरह से फोल्ड करके दोबारा हमने इस तरह से फोल्ड करना है। तो आप देखें ये समोसा डिज़ाइन बन जाएगा इस तरह से। एक साइड फोल्ड करनी है फिर दूसरी। इस तरह से फोल्ड करते हुए साथ साथ हमने इस्त्री कर लेना है ताकि कपड़ा जो है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए।
इस तरह से आप देखें, प्रेस करते जाएं और साथ फिर इनको इस तरह से फोल्ड करके ऊपर से प्रेस करते जाएं। इस तरह से सारी पट्टी पे जो हमने कट लगाए हैं डेढ़ इंच लंबाई और डेढ़ इंच चौड़ाई में, इनको इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। तो आप देखें यहाँ पे ये कितनी खूबसूरती के साथ ट्राई एंगल की शेप में आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे सारी पट्टी को हमने प्रेस कर लिया है, इस तरह से फोल्ड किया है। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ यहाँ पे ये ट्राई एंगल बन गए हैं। अब यहाँ पे हमने शर्ट की फ्रंट साइड पे लगाने हैं, तो यहाँ नीचे दामन से शुरू करेंगे हम और ऊपर तक लगाएंगे। तो यहाँ नीचे आप देखें दामन के कॉर्नर्स पे लगानी है, तो इस तरह से फोल्ड करेंगे हम पट्टी को। इस तरह से ये जो एक्स्ट्रा वाइट कपड़ा है इसको अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे। बिल्कुल यहाँ किनारे से हमने शुरू करना है। अगर आपका सिंपल कपड़ा है तो आप इसको थोड़ा सा हटके लगा लें, साइड से जो पाइपिंग की शेप आएगी वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगी, मगर हम यहाँ पे बिल्कुल इसके किनारे पे रख के लगा रहे हैं। यहाँ पे इस तरह से जितने मार्जिन का हमने कपड़ा अंदर की साइड फोल्ड करना है, फोल्ड करके बिल्कुल चौक के किनारे पे रखेंगे इस तरह से और सिलाई लगाते जाएंगे। आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है, नीचे जो कपड़ा है शर्ट का वो और जो ऊपर आप लगा रहे हैं ये वाला कपड़ा, दोनों को जो है बैलेंस होना चाहिए। ये ना हो आप नीचे वाला जो कपड़ा है वो ज़्यादा खींच के रखें या ढीला छोड़ दें, इस तरह से कपड़े में जो है वो चुनटें आ जाएंगी। इस तरह से रखते जाएं, बिल्कुल इसके किनारे पे सिलाई लगाते जाएं। यहाँ तक लाई है सिलाई मैंने। अब नीचे ये वाला जो कपड़ा है अंदर की साइड कमर से फोल्ड किया हुआ, इसको हमने बैक साइड पे करना है इस तरह से, और बिल्कुल इसके जो हमारी कमर की सिलाई है बिल्कुल इसके साथ रख के हमने इस तरह से सिलाई लगाते जाना है। नीचे वाला जो आप कपड़ा है वो आपने ध्यान में रखना है, बैक साइड पे होना चाहिए।
इस तरह से बिल्कुल जो कमर की सिलाई है उसके साथ हमने रखना है इसको इस तरह से और सिलाई लगाते जाना है। अब यहाँ से ये वाला जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये काट लेना है इस तरह से और यहाँ तक सिलाई लगा के वापस हमने मोड़नी है इस तरह से। अब दूसरी साइड पे ये वाले जो हमने ट्राई एंगल शेप बनाई है इस तरह से इनको अच्छी तरह से हाथ से सेट करके, क्योंकि हमने पहले इनको प्रेस कर लिया था तो ये बहुत खूबसूरती के साथ समोसा डिज़ाइन में आ गए थे ट्राई एंगल के डिज़ाइन में। तो अब इस तरह से फोल्ड करके बिल्कुल इनके किनारे पे हम सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से। अच्छी तरह से सेट करें नीचे वाले कपड़े को आप इस तरह से फोल्ड करेंगे अच्छी तरह से इनको सेट करके नीचे दामन तक जितने भी ट्राई एंगल हैं इस तरह से फोल्ड करके बिल्कुल इनके किनारे पे सिलाई लगाते जाएंगे।
अब आप देखें यहाँ पे सारे जो ऊपर वाले ट्रायंगल थे उन पे हमने इस तरह से सिलाई लगा ली है। अब ये नीचे वाला जो है यहाँ से इस तरह से कट करेंगे थोड़ा सा और अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और यहाँ पे भी इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। ये वाला जो कपड़ा है इसको इस तरह से अच्छी तरह से यहाँ सेट करेंगे अंदर की साइड पे और सिलाई लगा लेंगे। आप देखें यहाँ पे ये वाला जो कॉर्नर है बहुत ही सफाई के साथ यहाँ पे बना है, आप देख सकते हैं ऊपर से भी ये ट्रायंगल जो है बहुत ही सफाई के साथ आए हैं। ये देख सकते हैं यहाँ कमर वाली सिलाई से भी बहुत ही फिनिशिंग के साथ आए हैं। ये वाला जो ऊपर से कंधे से जो एक्स्ट्रा है उसको काट देंगे इस तरह से। और सेम अब इसी मेथड के साथ हमने दूसरी साइड पे भी अपनी पट्टी को लगा लेना है इस तरह से। वो वाली हमने नीचे दामन से शुरू की थी, इस साइड की जो पट्टी है यहाँ ऊपर से लेके नीचे तक हमने सेम उसी मेथड के साथ लगानी है इस तरह से। जो कमर वाली सिलाई के अंदर एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको बैक साइड पे करेंगे और यहाँ से शुरू करेंगे, सेम वैसे ही इस साइड पे भी लगा लेंगे। आप देखें यहाँ पे दूसरी साइड पे भी हमने डिज़ाइन बना लिया है और स्लीव्स भी अटैच कर लिए हैं अपनी शर्ट के साथ। उसके बाद आप इसकी लुक देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत आई है। यहाँ नज़दीक से आप देखें ट्रायंगल जो है वो बहुत ही सफाई के साथ आए हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। नीचे से भी आप देखें जो सिलाई है वो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आई है और ट्रायंगल का ये डिज़ाइन जो है वो शर्ट पे बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ऊपर से आप देखें यहाँ कमर से जो सिलाई है यहाँ पे भी ये ट्रायंगल का डिज़ाइन बहुत ही सफाई के साथ आया है इस तरह से। ऊपर देखें यहाँ पे हमने स्लीव्स बाद में अटैच करने हैं। तो अगर आपको इस डिज़ाइन की वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।